अगर आपका मन कुछ मीठा खाने का हो रहा हो या फिर कोई डेजर्ट, वो भी बिना शुगर के, तो आपको इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना चाहिए। बहुत ही ईजी इंग्रेडिएंट्स के साथ बन जाती है। तो सबसे पहले तो हमें आठ से दस खजूर लेने हैं और उसके बीज को हमें निकाल देना है और उसके बाद इसे थोड़े से गर्म दूध में पंद्रह से बीस मिनट के लिए सोक होने के लिए रख देना है। और जब ये अच्छे से फूल जाए उसके बाद इसे एक मिक्सर ग्राइंडर में डाल के इसकी अच्छी सी एक स्मूथ प्यूरी बना लेनी है। फिर एक बोल में इस प्यूरी को ट्रांसफ़र कर देना है। फिर सेम बोल से मेज़र करके वन थर्ड बोल, जो कि five to six tablespoon oil होंगे, उसको हमें डालना है। रिफाइंड ऑयल या फिर ऑलिव ऑयल, जो भी फ्लेवरलेस ऑयल हो आप यूज़ कर सकते हैं। फिर इसमें डालेंगे पाँच से छः टेबल स्पून कर्ड और इस सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ आप चाहें तो शुगर भी यूज़ कर सकते हैं, पाउडर शुगर यूज़ करना है अगर आपको स्वीटनेस थोड़ी और बढ़ानी है, क्योंकि ये बहुत ही मिनिमम स्वीट केक होता है। तो अगर आपको थोड़ा ज़्यादा स्वीट पसंद है तो आप इसमें हनी या फिर शुगर ऐड कर सकते हैं। इसे विस्क करने के बाद इसमें फिर सेम बोल से एक बोल आटा डालेंगे। आटा को आप पहले छान लें, उसके बाद यूज़ करें। फिर दो टेबलस्पून के करीब कोको पाउडर और टू टीस्पून के करीब baking powder and one teaspoon के करीब बेकिंग सोडा। फिर थोड़ा सा नमक डालेंगे और वनीला एसेंस डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इन सबको अच्छे से विस्क करने के बाद इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो हल्की सी डो जैसी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा लूज़ नहीं होना चाहिए। अगर लूज़ लग रहा हो तो आप इसमें चार पाँच टेबलस्पून आटा और डाल सकते हैं। यहाँ मैंने दो तीन टेबलस्पून और डाला था जिससे कि ये इस तरीके की हो जाए। और फिर इसमें थोड़ा थोड़ा सा दूध डाल करके इसको अच्छे से मिक्स करके एक स्मूथ बैटर तैयार कर लेंगे। सो, हमारा केक बैटर हो गया है रेडी। अब इसको एक ग्रीस केक टिन में डाल देना है। आप स्क्वायर भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैंने एक लोफ केक टिन यूज़ किया है, आप राउंड वाली भी यूज़ कर सकते हैं, कोई भी यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद फिर इसको एक प्री हीटेड अवन में 40 टू 45 मिनट्स के लिए बेक कर लेना है 180 डिग्रीज़ पर। सो बेकिंग टाइम जो है वो पाँच दस मिनट आगे पीछे हो सकता है, मे बी हो सकता है आपको 50 मिनट्स लग जाए, वो अवन पे डिपेंड करता है कि आप किस तरीके का अवन यूज़ कर रहे हैं। बट 40 टू 50 मिनट्स में ये रेडी हो जाता है। इसको टॉप कर दे थोड़े से वॉलनट के साथ और थोड़े से चॉकलेट चिप के साथ। तो एक्स्ट्रा स्वीटनेस में ये थोड़ी सी चॉकलेट चिप्स ही हमने यूज़ की है, आप इसे भी स्किप कर सकते हैं अगर आपको टोटली इसे शुगर फ्री बनाना हो तो। सो, हमारा sugar free date and walnut cake हो गया है रेडी। आप इसको ट्राई ज़रूर करना एंड फ्रिज में आप इसको थ्री टू फोर डेज़ के लिए आराम से स्टोर कर सकते हो। सो आई होप कि आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो। So thank you so much for watching and do follow for more.